omshanti, आप सबका स्वागत है। आज हम रिकॉर्डिंग कर रहे हैं तीन अक्टूबर की श्रीवदान की। तुमरी गत मत तुम ही जानी। गत मत, गति मतलब की मुक्ति और मत मतलब की गाइडेंस या डायरेक्शन, जो कि परमपिता परमात्मा जब धरती पर आते हैं तब जाकर के वो लास्ट में हर एक आत्मा के लिए जिसको या तो मुक्ति चाहिए या जिसको जीवन मुक्ति चाहिए, ये दो चॉइसेस है। मुक्ति मतलब सीधा ऊपर जाना और जीवन मुक्ति मतलब कि फटाफट जब नर्क खत्म होकर के स्वर्ग बनता है तो स्वर्ग में आने का चांस मिलना, उसको कहते हैं सदगति। तो परमात्मा आज कहते हैं कि संगम युग पर श्रेष्ठ मत द्वारा श्रेष्ठ गति को प्राप्त करने वाले प्रत्यक्ष फल के अधिकारी भव। संगम युग पर श्रेष्ठ मत द्वारा या तो इंसान की मत होती है या फिर और लोगों की मत होती है, गुरुओं की मत होती है, लेकिन एक मत होती है श्री मत, जो कि केवल श्री श्री परमपिता परमात्मा की मत होती है, जो कि हमें कलयुग के लास्ट में मिलती है। तो संगम युग पर श्रेष्ठ मत द्वारा श्रेष्ठ गति को प्राप्त करने वाले प्रत्यक्ष फल के अधिकारी भव। संगम युग पर श्रेष्ठ मत के आधार पर जो श्रेष्ठ कर्म करते हो उसका प्रत्यक्ष फल अर्थात सफलता अभी ही प्राप्त होती है, यानी कि अगले जन्म के लिए हो जाएगी, वो तो जाती जाती, लेकिन अभी के अभी ही सफलता प्राप्त होती है। सुख मिलना, शांति मिलना, आनंद मिलना, खुशी मिलना, शक्ति महसूस होना अंदर, इसी को कहते हैं फल। इसलिए कहते हैं जैसी मत वैसी गत। तो जैसी मत मिलेगी वैसी हमारी गति होगी, और जिसकी हम सुनेंगे उसके अनुसार या अच्छा हुआ तो अच्छी गति हुई, या किसी ने कुछ गलत गाइडेंस दे दी तो उसके हिसाब से हमारी गति वैसी होगी। वो लोग समझते हैं मरने के बाद गति मिलेगी। ज़्यादातर लोग क्या सोचते हैं कि जब हम शरीर छोड़ेंगे तभी हमें मुक्ति मिलेगी, लेकिन आप बच्चों को इस अंतिम मरजीवा जन्म में हर कर्म की सफलता का फल अर्थात गति प्राप्त होने का वरदान मिला हुआ है। गति मतलब मुक्ति, मतलब हम कर्म ही ऐसे करते हैं जिससे कि हमें मुक्त या मुक्त अवस्था या मुक्ति की महसूसता हो मन में। बुरे कर्म करेंगे तो मुक्ति तो नहीं होगी, गति तो नहीं होगी, तो बंधन हो जाएगा। तो परमात्मा की मत के द्वारा तुम्हारी मत और तुम्हारी गत, तो तुम्हारी जो मत है, जो तुम मत देते हो उसके हिसाब से हमारी गति होती है। लेकिन इंसान क्या समझते हैं कि जब शरीर छोड़ेंगे वो वाली गति, वो वाली नहीं। जीवन जीते हुए ऐसे कर्म करें ताकि हमारे को महसूस हो कि हम मुक्त होते जा रहे हैं। और जो हम कर्म करते हैं उससे अगर हमें मुक्ति महसूस होती है तो इसका मतलब ऑटोमेटिकली हमें खुशी, हल्कापन, आनंद, सफलता हर चीज़ महसूस होती है।
आप भविष्य की इंतज़ार में नहीं रहते। अभी के अभी कर्म किया, अभी के अभी मुक्त महसूस किया। अभी अभी करते और अभी अभी प्राप्ति का अधिकार मिल जाता है। जैसे कहते भी ना कि कलयुग में जैसे कर्म करोगे वैसा फल मिलेगा और इंस्टेंट फल मिलता है। तो ये क्या है, जैसे कोई मूवी चल रही होती है, मूवी के लास्ट में सारे के सारे एक्टर्स, बहुत ज़्यादा क्योस होता है, कोई इधर भाग रहा होता है, कोई इधर लड़ रहा होता है, कोई इधर कुछ कर रहा होता है। तो ये भी कलयुग का जो अंत जो चल रहा है, इसमें आप देख रहे होंगे देश विदेश में क्या क्या हलचलें हो रही हैं। कहीं तूफान आ रहे हैं, कहीं बाढ़ आ रही है, कहीं पे भूकंप आ रहे हैं, कहीं पर देश लड़ रहे हैं, कहीं पर केओस हो रहा है, कहीं पर आपस में गलतफहमियाँ हो रही हैं, कहीं पर धर्मों के बीच में आपस में कुछ प्रॉब्लम्स आ रही हैं। तो लास्ट में सारे एक्टर्स एक्टिव हो जाते हैं और सारे के सारे रेडी हो जाते हैं कि भैया अब अंत का समय आया कि हर किसी को अपना अपनी एक्टिंग करनी है, फटाफट फटाफट एक्टिंग करनी है ताकि मूवी एंड में आए। ये मूवी वर्ल्ड ड्रामा भी एंड में आ गया है, इसलिए हर चीज़ बहुत तेज़ तेज़ हो रही है इस दुनिया में। तो परमात्मा कहते हैं अभी अभी करते और अभी अभी प्राप्ति का अधिकार मिल जाता है। इसको ही कहते हैं रचयिता का रचना से सच्चा प्यार। रचयिता का हम रचना, अगर हम उनकी गत मिलने के लिए उनकी मत मान रहे हैं, उनकी मत मानने से हमारी जो गति होती है, तो परमात्मा कहते हैं यही मेरा तुम्हारे लिए सच्चा प्यार है। मैं तुम्हें गाइड करता हूँ कैसे कर्म करो, कैसे सोचो, कैसे बोलो, कैसे मुझको ध्यान करो मेरा, मुझे कैसे याद करो। तो ये सब कुछ ही परमात्मा का सच्चा प्यार है हमारे लिए। इसको कैसे महसूस करें, इसके लिए हमें परमपिता परमात्मा के महावाक्यों को हर दिन, जिसको हम कहते हैं मुरली, उनको सुनना बहुत ज़रूरी है। omshanti इसके साथ।